एक गाँव था जहाँ सीमा नाम की एक महिला रहती थी। सीमा बहुत गरीब थी। सीमा की शादी हो चुकी थी। उसकी दो बेटियाँ थीं, रानी और परी। सीमा अपना ससुराल छोड़कर अपने मायके में रहती थी, क्योंकि उसका पति लालची था। वो सीमा की माँ से हर समय रुपए की मांग करता था, जिससे सीमा परेशान हो चुकी थी। इसीलिए उसने अपना ससुराल छोड़ दिया था। सीमा अपने साथ साथ अपनी बेटियों को भी अपने मायके में ले आई थी। एक बार की बात है, सीमा कुछ काम से घर से बाहर गई थी। घर पर सीमा की माँ उसकी दो बेटियाँ थीं। तभी घर पर उसका पति आता है। वो सीमा की माँ से बोलता है,
कहाँ है वो महारानी जो ससुराल छोड़कर मायके में बैठी हुई है? क्या उसे पता नहीं वहाँ मेरी सेवा करने वाला कोई नहीं है? निकल, बाहर आ, कहाँ छुप कर बैठी हुई है?
अरे जमाई जी आप आइए ना, बैठिए, मैं अभी आपके लिए पानी लेकर आती हूँ। इतने में रानी बोलती है, नहीं नहीं नानी माँ, तुम इनके लिए पानी मत लाओ, ये बहुत गंदे हैं, ये मेरी माँ को बहुत मारते हैं, इन्हें यहाँ से जाने के लिए कहो नानी माँ। रानी की बात सुनकर उसकी नानी उसे चुप करवा देती है और कहती है, अरे रानी, ऐसा नहीं कहते, ये तेरे पिताजी हैं।
हाँ हाँ मुझे सब पता है, तेरी माँ ने तुझे ये सब सिखाया होगा।
कुछ देर बाद वो पैसे माँगता है, पर सीमा की माँ मना कर देती है। पैसे ना मिलने से वो गुस्से में वहाँ से चला जाता है। शाम को जब सीमा घर आती है तो सीमा की बेटी सीमा से कहती है, मामा, आज बाबा आए थे, वो नानी माँ से पैसे मांग रहे थे। सीमा को ये सुनकर बहुत गुस्सा आता है। वो अपनी माँ से कहती है, माँ, तुम उसे घर में घुसने ही क्यों देती हो? तुम्हें तो पता है कि वो कितना लालची है। उसे तो दिन रात बस पैसे ही चाहिए। इन सब बातों से ही दुखी होकर मैं उसका घर छोड़कर यहाँ तुम्हारे पास रह रही हूँ। तुम क्या चाहती हो कि मैं ये घर भी छोड़कर चली जाऊँ? नहीं नहीं बेटी, ऐसा मत करना। मैं तो बस तुझे खुश देखना चाहती हूँ। पर तू ही बता बेटी, कैसे गुजारा होगा? हमारे पास तो कमाई का ज़रिया भी नहीं है। बहुत देर तक उनके बीच बातें होती हैं, फिर सब सो जाते हैं। अगले दिन सीमा बैठे बैठे सोच रही थी कि वो क्या ऐसा करे जिससे वो अपना और अपनी बेटियों का जीवन अच्छा कर सके। तभी उसके मन में ख्याल आता है कि क्यों ना वो कोई ऐसा काम करे जिससे कि उसका भी और उसके जैसे लोगों का भी भला हो सके। एक दिन की बात है, सीमा अपनी माँ से कहती है, माँ, मेरे मन में एक बात आई है कि क्यों ना हम खाना बनाकर उसे बेचने का काम करें। सीमा की बात सुनकर उसकी माँ हंसने लगती है। अपनी माँ को हंसता हुआ देखकर सीमा पूछती है, अरे माँ, तू क्यों हंस रही है? तू भी बेटी, अपने पास तो पेट भरने का जुगाड़ नहीं है और तू है कि दूसरों का पेट भरने की बात कर रही है। तो बिल्कुल अपने बाप पर गई है। वो भी हमेशा दूसरों की ही सोचते थे। उन्होंने कभी अपने और अपने परिवार के बारे में नहीं सोचा। अगर सोचते तो आज हमारी ये हालत नहीं होती।
माँ, वो सब मुझे नहीं पता, पर मैं अपने और अपनी बेटियों के लिए कुछ अच्छा करके इस दुनिया से जाना चाहती हूँ। तुझे मैं अपनी पिता की वजह से पहले ही बहुत दुखी देख चुकी हूँ, पर अब मैं ऐसा नहीं होने दूँगी। पर बेटी, तू कहाँ से खाना बनाने के लिए इतना सारा राशन लाएगी? अरे वो सब तो मुझ पर छोड़ दे, मैं सब कर लूँगी, बस तू मेरा साथ देना और अपना आशीर्वाद भी। इतने में उसकी दो बेटियाँ भी आ जाती हैं। वो कहती हैं कि वो भी अपने माँ का साथ देंगी। ठीक है बेटी, जैसा तू ठीक समझे, मेरा आशीर्वाद हमेशा तेरे साथ है। कुछ दिनों बाद सीमा काम शुरू कर देती है। वो सबसे पहले गाँव में एक सरकारी राशन की दुकान पर जाती है और वहाँ से उधार में राशन लेकर घर आती है। अपनी माँ और दो बेटियों के साथ मिलकर खाना बनाना शुरू कर देती है। उसकी दो बेटियाँ भी उसकी मदद करती है। मामा देखो कितना सारा खाना बन गया और बहुत स्वादिष्ट भी लग रहा है। क्या मैं थोड़ा सा चख कर देख लूँ? हाँ हाँ बेटी, जरा चख कर बता तो कैसा बना है, पर ध्यान रहे खाना जूठा नहीं होना चाहिए। माँ, खाना तो बहुत अच्छा बना है, पर इस खाने का अब क्या करेंगे माँ? अब मैं इस खाने को डब्बों में भरकर बाजार ले जाऊँगी, जहाँ पर जरूरतमंद लोगों को खाना बेचूँगी। इतना कहकर वो खाने के डब्बे को लेकर बाजार चली जाती है। बाजार में जाकर सीमा वहाँ पर दुकानदारों को खाना बेचने लग जाती है। सीमा एक दुकानदार से कहती है, अरे भैया, खाना खाओगे क्या? बस पाँच रुपए की थाली है, जिसमें स्वादिष्ट दाल, रोटी, चावल और सलाद मिलेगा आपको।
अरे वाह, इतना सस्ता खाना, लाला जल्दी ला, मैं भी तो देखूँ तेरा खाना खाने लायक भी है या नहीं।
अभी लो भैया। सीमा एक थाली में दाल, रोटी, सब्जी और सलाद डालकर दुकानदार को दे देती है। दुकानदार खाना खाने लगता है। उसे खाना बहुत पसंद आया। वो सीमा के खाने की तारीफ करता है और उसे पाँच रुपए देकर कहता है,
अरे बेटी, कल से तू ही मेरे लिए खाना बनाकर लाना, बहुत स्वाद है तेरे खाने में।
सीमा यह सुनकर बहुत खुश होती है। फिर वो बाकी के लोगों को खाना देने लगती है, लेकिन खाना थोड़ा ही होने की वजह से जल्दी खत्म हो जाता है। सीमा घर चली आती है। घर आकर वो अपनी माँ से कहती है, माँ देख, आज पहले ही दिन हमारा सारा खाना बिक गया। अरे बेटी, ये तो बहुत अच्छी बात है, पर वो बेटी वो अरे माँ, तू चिंता मत कर, सब ठीक होगा। कुछ दिनों तक सीमा रोज खाना लेकर जाती और बाजारों में उसे बेच कर आती। अब तो सीमा पैसे कमाने लगी थी, लेकिन कुछ लोगों से ये देखा नहीं गया। एक अकेली औरत को कामयाब होते देख कुछ लोगों को जलन होने लगी। लोगों ने उसे ताना देना शुरू कर दिया। एक बार जब वो खाना लेकर बाजार जा रही थी तो कुछ लोग उसे भला बुरा कहने लगे।
अरे जरा देखो तो, इसे कैसे पति को छोड़कर मायके में मज़े लूट रही है। जब देखो बाज़ार में घूमती रहती है। हाँ भाई, तुम ठीक कहते हो, कैसा जमाना आ गया है। राम राम राम।
अब तो ये रोज की बात हो गई थी। रोज कोई ना कोई सीमा को मिलता और उसे ताने देकर चला जाता। सीमा इस बात से बहुत परेशान और दुखी हो गई। कुछ दिनों के लिए उसने खाना लेकर बाजार जाना छोड़ दिया और घर पर उदास रहने लगी। अपनी बेटी को उदास देखकर एक दिन उसकी माँ पूछती है, क्या हुआ बेटी, तू आजकल इतनी उदास क्यों रहती है और कितने दिन हो गए तू खाना लेकर बाजार भी नहीं गई। लोगों को खाना खिलाना तो पुण्य का काम है बेटी, तू तो इतना अच्छा काम कर रही है, वरना आजकल कौन दूसरों के बारे में सोचता है। अपनी माँ की बात सुनकर सीमा रोने लगती है। <laughs> अरे बेटी, क्या हुआ? तू मेरी बात सुनकर रोने क्यों लगी? तू ठीक तो है बेटी, क्या हुआ तुझे? सीमा अपनी माँ को सब बात बता देती है और अपनी माँ से गले लगकर रोने लगती है। सीमा की माँ उसे चुप कराते हुए कहती है, मत रो बेटी, ये दुनिया ऐसी ही है। जब एक अकेली शादीशुदा औरत अपने पैरों पर खड़ी होती है और अपने ऊपर होने वाले अत्याचारों के खिलाफ आवाज उठाती है तो ये दुनिया उसे ऐसे ही ताने देती है। दुनिया वालों से बर्दाश्त नहीं होता कि एक औरत बिना आदमी की मदद लिए भी कुछ कर सकती है। पर माँ, मेरा तो ठीक है, मैं ये सह लूंगी, पर कल को अगर मेरी बेटियों को किसी ने कुछ कहा तो मैं सहन नहीं कर पाऊंगी। तू ही बता माँ, मैं क्या करूं? अपनी माँ को रोता देख उसकी दो बेटियां भी उसके पास आ जाती हैं। क्या हुआ माँ, तुम क्यों रो रही हो? मामा, तुम रोती हुई बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। रो मत माँ, हम हैं ना तेरे साथ। अपनी बेटियों की बात सुनकर सीमा उसे गले से लगा लेती है। रात हो जाती है, सब लोग सो जाते हैं, लेकिन सीमा के कानों में तो लोगों की आवाजें गूंज रही थी। अगले दिन सीमा अपने कमरे में उदास बैठी हुई थी। पास में उसकी दो बेटियां सो रही थीं। सीमा की माँ सीमा के पास जाती है और कहती है, सीमा, मैं रात भर सोचती रही कि ऐसा क्या करें जिससे गांव वालों का मुंह अपने आप बंद हो जाए। पर माँ, मैं क्या करूं? खाना बेचकर कुछ पैसे कमा रही थी तो लोगों को वो भी न देखा गया। ऐसा क्या करूं? उस लालची आदमी के पास तो दोबारा नहीं जा सकती। अकेले ही करना होगा जो भी करना होगा। देख बेटी, मेरे मन में एक बात आई है, तू कहे तो बताऊं? हाँ हाँ माँ, बता। देख बेटी, एक बार मैं शहर गई थी। वहां पर मैंने देखा कि कुछ लोग सड़क के किनारे खड़े होकर खाने की थाली बेच रहे थे। लोग लंबी लंबी लाइनों में लगे हुए थे। एक आदमी चिल्ला रहा था, पांच रुपए वाली थाली, पांच रुपए वाली थाली। क्यों ना हम भी अपने घर के बाहर खाने की थाली लगाकर बेचें। इससे तुझे कहीं जाना भी नहीं पड़ेगा और तेरा नाम भी होगा कि तू इतने कम पैसे में खाना खिलाकर लोगों का भला कर रही है। हाँ माँ, ये तो बहुत अच्छा विचार है, पर घर के बाहर नहीं, हमें कहीं ऐसी जगह जाना पड़ेगा जहाँ भूखे, गरीब, जरूरतमंद लोगों का आना जाना हो। दोनों इस बात पर राजी हो जाते हैं।
और फिर गाँव से कुछ दूर एक फैक्ट्री के पास वो एक टेंट लगाकर खाना बेचने लगते हैं। सीमा अपनी दोनों बेटियों को भी अपने साथ ले जाती है। बहुत देर हो गई थी, कोई भी खाना लेने नहीं आया तो सीमा की बेटी ज़ोर ज़ोर से आवाज़ लगाने लगी। पाँच रुपए वाली थाली, पाँच रुपए वाली थाली, जल्दी आओ, खाओ और जाओ। उसकी आवाज़ सुनकर आसपास काम कर रहे लोगों का ध्यान उसकी तरफ़ गया।
अरे गुड़िया रानी, ये पाँच रुपए वाली थाली क्या है?
अरे काका, पाँच रुपए की थाली मतलब खाना, ये लो और जरा खाकर बताओ कैसा है।
अरे ये तो बहुत स्वादिष्ट है, पेट भर गया, पर मन नहीं।
तो निकालो पाँच रुपए। बच्ची को ऐसा करते देख वो आदमी हंसने लगा। उसने पाँच रुपए निकाले और उसे दे दिए। सीमा भी ये सब देख रही थी। अपनी बेटी को देखकर उसे बहुत अच्छा लगा। कुछ देर बाद बाकी के लोग भी आने लगे और पाँच रुपए देकर खाना खाने लगते हैं। देखते देखते उनके पास लंबी लाइनें लगी। सीमा, उसकी माँ, दो बेटियाँ लोगों को खाने की थाली लगाकर दे रही थी। लोग खाना खाते और उन्हें दुआ देकर जाते रहते थे। अब तो उनका काम सही चलने लगा था। धीरे धीरे और भी लोग सीमा से जुड़ने लगे। कोई उसे पैसे देकर जाता तो कोई राशन, क्योंकि वो इतने कम पैसे में लोगों का पेट भर एक नेक काम कर रही थी। कुछ दिनों बाद सीमा पाँच रुपए वाली थाली के नाम से मशहूर हो गई। अब तो आसपास के सभी लोग सीमा के पास आ आकर खाना खाने लगे थे। सीमा भी बहुत खुश थी। लोगों ने उसे ताने देना भी बंद कर दिया और उसके काम में उसकी मदद करने लगे। एक दिन की बात है, एक भूखा प्यासा आदमी सीमा के पास आता है और खाना माँगता है। पहले तो सीमा उसे पहचान नहीं पाती, फिर जब वो गौर से देखती है कि वो कोई और नहीं, सीमा का पति था, जो आज दर दर की ठोकरें खा रहा था। वो सीमा के पैर पकड़ लेता है और माफ़ी माँगता है। अरे अरे, ये क्या कर रहे हो तुम?
मुझे माफ़ कर दो सीमा, मैंने तुम पर बहुत अत्याचार किए, तुम्हें और अपनी बेटियों को बहुत भला बुरा कहा। मुझे माफ़ कर दो, मुझे मेरे किए की सजा मिल गई है। मैं समझ गया हूँ कि जो आदमी औरत का अपमान करता है, वो कभी भी सुखी नहीं रह सकता।
औरत तो औरत होती है, चाहे पति कितना ही बुरा क्यों ना हो, वो उसे माफ़ कर ही देती है। सीमा भी अपने पति को देखकर भावुक हो जाती है और उसे माफ़ कर देती है। कुछ दिनों बाद सीमा, उसका पति, उसकी दो बेटियाँ वापस अपने घर चले जाते हैं। उसकी माँ भी अपनी बेटी का दोबारा बसा हुआ घर देखकर बहुत खुश होती हैं। अब तो सीमा का पति भी उसके काम में हाथ बटाने लगा था। वो रोज खाना बनाते और जगह जगह जाकर उसे बेचते थे। अब सब ठीक हो चुका था।